नमस्कार दोस्तों, मैं दर्शन सेजू, असिस्टिन प्रोफेसर, डिपार्टमेंट अप्टियोग्रफी, गौवर्मेंट को रेस बटू कुलाएं। तो हमने पढ़ाता पिछले वीडियो के अंदर, कि जो हमारा सुरिय है, उस सुरिय से क्या है, जो शौर विकिर्म है, वो लगुत रंगों के रूप में दर्दी तक पहुंसता है, यहां हमारी पिर्द्वी तक पहुंसता है। यानि जो शौर विकिर्म है, वो लगुत रंगों के दवारा द्रात्र चताता है। जब कि हमारी जो दर्दी है, वो क्या दर्दी दिर्द्वी तक रंगों के दवारा उसी शौर विकिर्म को वापिस बेज देती है, जिसको हम क्या वारती विकिर्म है। ये वारा जो पारती विकिर्म है, जब ये वापिस जाता है, तो इससे क्या है, जो हमारा वायू मंडल है। वायू मंडल के अंदर जो भी चीज़ें पाए जाएगी। जल मास्क पाए जा रहे हैं, या धूलकन जो पाए जा रहे हैं। वो क्या कर लेते हैं, इस पार्थी विकिर्म को क्या कर लेते हैं, अवसोसित कर लेते हैं। अवसोसित करने के बाद हमारा वायू मंडल क्या हो जाता है। गर्म हो जाता। कि वहे गुण किसी वस्तू का वहे गुण जिसके दुवारा वहे हमें गरम या ठंडी महसूस होती है वह गुण क्या गलाता उसका तापमान क्या होता है उसमा की वहे मातरा जिसको हम क्या करते हैं महसूस करते हैं किसी वस्तु के दोवारा जिससे वो हमें घर्म होती है उसको क्या कहते है इस वाई मुडल उसको कहा इस मिलता है पार्थी विक्रन के दोवारा जब का इstep को यह अब ये है कितां मापन कहां से होता है तो का क्रीं टिक अड़ी के अंदर है तो डिक्रीं सेल्शिय या सेंटींग्रिड़्जिस को रहता ही है यह फारनगाइट के अंतापमान को परभावित करने वाले कारक वार्वान से होती है तो पहला जो बेने कारक आपके सामने लिखा है जिसकी अंदर है भूमद्य रेखा से दूरी हम पहले भी पढ़ चुकी है कि जो हमारी दर्टी है उसको एक कालप्रिक रेखा दो बागों के अंदर बाढ़ती है जिसको वो मते रेखा कहा जाता है वो मते रेखा है इसके उपर साल में दो बाद सुरी की किरने बिल्कु सीधी पड़ती है साल में दो बाद 21 मार्च और 23 सितम्ब ये दो दिन ऐसे होते हैं साल में जब क्या है सुरी की किरने सीधी पड़ती है इसके अलावा 21 जून को सुरिये की किरने करक रेखा पर सीधी पड़ती है और 22 दिसंबर को सुरिये की किरने है वो मक्तर रेखा की उपर सीधी पड़ती है कहने का मतलब क्या है कि साल में दो बार सुरिये की किरने क्या है तो उनको क्या करना पड़ेगा एं तो दूरी कम्त्या करने पड़ेगी दूसरा क्या है जो परती काई चेतर है वो भी क्या हो जायेगा इसलिए क्या हो भी सुर्य तक की मातरा ज्यादा प्रापत होगी इसलिए यहां वो मदेरेखा क्यों पर गया है, सुरिय तब सबसे ज्यादा प्रापत होता है और सुरिय तब सबसे ज्यादा प्रापत होगा, इसलिए यहां पात्मान भी क्या होगा, ज्यादा होगा लेकिन जैसे जैसे इससे दूर जाएंगे मद्यरेखा से, चाहे आप नौर पोल की और सलें, चाहे आप साउप ओल की और सलें, क्या होता जाएगा, टमपरेचन कम होता जाएगा, इसका रीजन क्या है, क्योंकि जैसे मद्यरेखा से दूर जाएंगे, वैसे वैसे, जो सुझी हैं उनके अंदर किया हो रहेगा तो उनकी दूरी बढ़ जाएगी क्यों क्यों कि तिंचि बढ़ेगी और इसका जो पर्तिकाई चेतर मॉफित क्यों इसलिए परभट जाये घ्रungkin नार पर जायेकशे जैसे जैसे हम दूर किया होता दूशरा जो कारत में आपके सामने लिखा है इसके अंदर है सुद्र तरसी उंचाए बड़ा इंपोर्टेट पॉइंट आए उंचाए कि अंदर हमने तोपिक पड़ा था वाई मुडल वाई मुडल की परते उसके अंदर हमने क्या पड़ा था कि 150 cm की हाइट पर क्या हो जात जैसे जैसे उपर जाएगे सुद्रिय के अंदर जा ले तो ताप मच बढ़ना चाहिए तो यहां रिजन के हम जाएगे साथ का मन कम क्या होता है जैसे मैं आपको पहले बताया था टंप्रेचर की जो डेफिनेशन दे थी उसके अंदर यह बताया था कि जो आपके जलवास् और ले और जो आपकी वाइउ है यह क्या करते है जो पार्esis वीकर पर जा रहाता है उसको आविशोर सीद करने वाड़ा कुछ वहां है नहीं तो वहां का तापना नहीं बढ़ेगा यानि वाईयू की निचनी परते हैं उनकी अंदर के है तापना जादा पाया जाता है लेकिन जैसे जैसे उपर जाएंगे जल्वास दूर्ण वाईयू इनकी म तो समुंदर तल से जैसे जैसे उपर जाते हैं वैसे वैसे कि आपता जाएगा जो प्रेचर नूम होता जाएगा इसका एक जापकर यह है कि समुंदरी जो चेतर समुंदर जो तल के आसपास का जो चेतर है मेदानी भाग है वहां तात्मान हमेजा ज्यादा पाय जाता है ज मुंदर कल से जादा मुझा इंडर्दी तो लेकिन जो अंबाला है वो विधानी भाग के दस्थित है इसलिए अंबाला का यह जाना मिलेगा कि अपया सिम्टलव है मिलेगा जी जरुषप मौन वहां को कि कम हो जाएगा तीसरा है समुंदर तक से दूर, आपने देखा होगा कि जो जल है वो देर से गरम होता है और देर से क्या होता है, ठंडा होता है, स्तलिय भाग है वो जल्दी क्या हो जाता है, गरम हो जाता है और जल्दी क्या हो जाता है, ठंडा हो जाता है, रिजन क्या है, कि जल्दी क्या ह ऐसले में घराय तक प्रवेश कर सकती है लेगन असलिये बाव ने जादा कर दिए जाद हो आथ उम्नी आ iki तते सट तो नहीं होता। भाव किशा नहीं होता है। असलिष लृद या सब पता है , लेकिन वह उन्म pas लोगना और मिथे आपने की इंदर गा मधोरी जाथ, जोड़ने को रुए जादा को मुझे कम देगी। कर दो जांगे वैसे कि आपका जाएगा यह तो ताप मां पुछफ। जाधा मिलेगा या बहुत कम मिलेगा लेकिस का स्मुंदर तक का आस पास का जो छेटर है वहां के नर्मल टंप्रेचर मेलेगा नहें समंदरी दराएं रही है और सकती है तो होगी है ठंदे जलकी अब ऑता क्या है कि गरम जल्की दरा जिस आप मान को बढ़ा देती है, और तंडे ज़र की दारा जिस चेतर की रा जाएक वहा की थान already जप आ RED के मान को क्या की फेती है, इन्ई इस चेतर की अंदर पेहर हैं वहाँ ताम जड़ा मिलेगा इसके विप्द्जी सेतर के ला कि अधानीचम्ब, गल्फ स्टीन की धारती कि वहां यह परिका है, वहां धारती यह बादी के तरर्ण वहां यह भिंजे में अगateg सब्दा कि बोटरी कम धारती दारलों, फिकलिकत्ते अगहां गया हो तन ऐसमेब ओला लौname क कि अधर बिनकेत ये है गरम जल्की तारा जो यो और जो किया प्रॉक पास्ट पित्ट का आपमार क्या दो देटी पड़ा देती है तो C जो आपका है तनेड़ा क्नेड़ा उसके जे तर्ट कर देती है वहां इस दाला वैक्ति है ये अगराओनगेद रेटी तर्ट लेपरोडोर की जो दारा है, वो कनाटा का जुटतर है, उसको क्या कर देती है, जमा देती है, बरब जमा देती है, रिजल क्या है, कि अगर किसी इस्थानी के उपर गरम जलकी सूंदरी दारा बैर रही, तो तापमान को बढ़ा देगी, इसके विप्रिततर तापमान को अगर के उपर क्या है, अगर हम एक ही साल के अंदर देखें, एक बार तो क्या है, जो दक्षिनी पस्थमी मांस्रून है, वो पहुने चलेगी, दक्षिनी पस्थमी बोल सकते हैं, यह वारी पहुने चलेगी, और एक बार क्या होगा, जैसे ही मांस्रून वापिस रोटेगा तो यह क्या कर देती है तो यह क्या कर देती है इसके विपरित जैसे ही क्या होगा उत्तर पुर्वी पहोने चलेगी यानि इसका उल्टा तब क्या होगा कि अगर सुदेड ठीडं से यह जुपरित पर परताइब। परछलिट भालता है इन धर आता है और जल भापन को ऑधाने patron गटेक आप्र ही आधेया जालएके पुर्मी पौंद तो यह क्या थची क्रती महिन के राफ़ार्स में राजात्र यह फो यह चलती है आफमान को कम करती है, लो ममी के डालब की डाल क मतलब क्या है, तेक वो चेतर है जहां सुभी की किरने सी इवरती है। और एक है जहां सुर्य की किले में हम पाते हैं। जो सुर्य की सामने वारा चेतर होता है उसको बोलते हैं सुर्य अभी मुखी चेतर। यह सुर्य अभी मुखी डाल। और एक है सुर्य अभी मुखी डाल। है जिसको फॉन का ढाल सुर्य के मिल्कुल सामने है जिसको गया बोलेगे सुर्य size की डालएगे तो बहां तात्मान क्याल कराकर किोग सब्सक्राइब筏 नहीं पड़ rendre में लेकिन इसका जो विप्रित जो भाग है जिसको प्या बहुते हैं तो यहां क्या होगा सुरी की किर्णे नहीं पढ़ पाएगी तो इस चेतर के इंदर याम का ताफ मां कम होगा क्या है कि जो उत्री गोलाद है उत्री गोला आर्द के अंदर जो भी परवण पाए जा रहे ही हैं जा कर दो नहीं 7 مहुते हैं係 के चेतब की साइडका कि इसके आगे हैं बोतल का सभाव का मतलब की द्रातर की उपर वनस्पत्ति पाई जा रही है या क्या है बर्फीला चेत्र है या ऐसे बोल सकते हैं पथ्रीला चेत्र है चेत्र है चाहि है और अष्या श्याश्यां अचान धायत wrinkles घृत्र है यह जा खूरस बैफीला है प्राक्रावर्थन करने प्रावर्थन करने मतलब का जेघा जादाने घर+. इसके विप्रिद अगर वहां क्या है गहरी काली मिट्टी पाई जा रही है मालो काली मिट्टी काही को चेतर तो काली मिट्टी क्या करेगी यह जो सुर्यत जहार आता द्रातर की उपर उसको क्या कर रहती है और यानि अगर घमि कैसी है इस जॉफिला चेतर है तो Facgraph प्रावडम होगाaya है या तो शॉखित कर रही तो वह ता प्रावर्तन होने ना कि हो जाएगा लेकिन वहां अगर ऐसी में पाईजा है जो क्या परही है दो यह तो को सब्सक्राइए तो हैź सब Ciao आलावा लास्ट् पॉइंटित फाई जिसके ų अधर मी रेत्त है के आटा पराज ऩाधर कैसे पॉइंक भॉड़ेश करो लूगेद में इपर गल्क्रातिक यूसरीश दॉपर बदर कुछ आरते से बादर हमी लुनक्तित करते साद प्ला हरा है इसके अलावा बातनों के साथ क्या है आर्दर्ता या वसन हम बोल सकते हैं आर्दर्ता की मातरा ज्यादा है तो भी क्या वा ताकमान कम होगा इसके पिछे रिजन क्या है कि जो जलबास्त हैं वो क्या कर लेते हैं सुरिये की जो किरने हैं उनको क्या कर लेते हैं और जो ताकमा तो अगर वाईनल पारद्र्सी है तो ताकमान जर्दा परापत होगा लेकिड वाईनल पारद्रसी नहीं है यह लोह रही मत वशा हो रही तो खेंद हम थो स proportion कम अने तो यह अई आजरी में पटा है क्याया है यह उसके दर